आप सोचिए आज़ादी के बात से लेकर 2008 तक एनने 1947 से 2008 तक और देश भर के 20 लाग लोग सुन रहे हैं सुनकर के चौक जाएंगे 1947 से 2008 तक हमारे देश की सभी बैंकों ने कुल मिला करके 18 लाग करोड रुपी की राश्ची ही लोन के तोर पर दी थी 18 लाग करोड इतने सारे कालखन बे लेकिन 2008 के बाद सिरफ 6 साल में यहने साट साल में क्या हुआ और छे साल में क्या हुआ साट साल में 18 लाग करोड और छे साल में यह राश्ची बढ़कर 52 लाग करोड रुपी हो गई ले जाओ बाद में मोदी आये गा रोये गा ले जाओ याने जितना लोन देश के बैंकों ने आज़ादी के बाद दिया था उसका लगवग दो गुना लोन पिछली सरकार के छे साल में तेरा भी भला मेरा भी भला और यह लोन मिलता कैसे था हमारे देश में यह टेकनलोजी तो अब आई लेकिन उस समय एक स्पेशल परमपरा चल रही थी फॉन बैंकिंग की और इस फॉन बैंकिंग का प्रसार उतना हुआ था अने नामदार अगर फॉन कर दें तो बैंकिंग और फॉन पर कर्ज देने वाले बेड़ा पार लोन मिल ही जाता था जिस भी बड़े धनी दन दना सेट को लोन चाहिए होता था वो नामदारों से बैंक में फोन करवा देता था बैंक वाले फिर उस व्यक्ति या उस कंपनी को जट से अर्बों खर्बों रुप्यों का कर्ज दे देते थे सारे नियम सारे काइदा कानून से उपर था उन नामदारों का टेलिफोन अर्यों का टेलिफोन